So hello everyone and welcome to my channel Being Pharmacist. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं top colleges for pharmacy in West Bengal. Specially हम लोग बी फार्म के सिलसिले पे यहाँ पे बात करेंगे क्योंकि wbjee और West Bengal joint entrance examination का जो फॉर्म है फॉर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर वो आउट हो चुका है। तो यहाँ पे सबसे पहला सवाल बनता है कि जिनको फार्मेसी करना है, जिनको बी फार्म में एडमिशन लेना है, इस वजह से वो लोग wbjee को दे रहे हैं क्योंकि इस आ, से देंगे तो उनका थोड़ा सा फीस भी लेस होगा, यहाँ पे गवर्नमेंट का फीस उनको देना पड़ेगा rather joining as in the management quota, right. और दूसरा एक बेनिफिट है कि अगर कोई स्कॉलरशिप स्कीम है तो उस पर भी आप लोग जा सकते हो, राइट। गवर्नमेंट में एडमिशन लेना है तो विदाउट wbjee वो पॉसिबल नहीं है। तो कौन कौन से टॉप कॉलेजेस है या फिर कौन से कॉलेजेस में एडमिशन लेना सही रहेगा, इसके ऊपर एक ओवरऑल बात करेंगे हम लोग। पर्टिकुलरली uh, देखो, मैंने खुद पर्सनली तो किसी में लाइक मुझे पर्सनल एक्सपीरियंस तो है नहीं, तो जितना इसीलिए मैंने इंस्टाग्राम पे एंड जो यूट्यूब पे मैंने आप सबसे पूछा था जिन्होंने बी फार्म या फिर एम फार्म या फिर कुछ भी किया है किसी भी वेस्ट बंगाल के कॉलेज में, तो कि आप लोग अपना पोल बताओ। तो मैंने पोल क्रिएट किया था दोनों जगह पे और मैं पोल का रिजल्ट भी आपको इसी वीडियो में बताऊंगा कि मुझे क्या रिजल्ट मिला है। तो देखो, मैं पहले तो कुछ कॉलेजेस हैं जिनका नाम मैं मेंशन करूंगा। This video is not a paid promotion, कोई पेड प्रमोशन वगैरह नहीं है, बस मैं आप सबका ही दिया हुआ जो पोल है उसी को आप सबके साथ शेयर करूंगा। देखो, अगर आप बी फार्मेसी में रियली इंटरेस्टेड हो तो किसी टॉप कॉलेज से करो। बहुत सारे कॉलेजेस अभी हो गए हैं जो बिना कॉलेज किए आपको डिग्री दे रहे हैं, ऐसे बहुत सारे कुछ हो गए हैं। तो इनके चक्कर में तो बिल्कुल मत रहो, कुछ फीस लेस की वजह से या फिर किसी दूसरे जगह जॉब कर रहे हो उसके साथ साथ फार्मेसी कर रहे हो, इन सब के चक्कर में बिल्कुल मत रहो। करने हैं टॉप कॉलेज से करो, चार साल दे रहे हो, इतने सारे फीस दे रहे हो, तो जो नॉलेज है उसको पूरा खींच भी लो, तभी जाके आपको एक सेटिस्फेक्शन मिलेगा कि चार साल हमने पूरा दिया, उसके बदले हम लोगों को ये इतना सारा नॉलेज मिला है, एनाटॉमी का, फिजियोलॉजी का, बायो बायोटेक्नोलॉजी का, फार्माकोलॉजी का, मेडिसिनल केमिस्ट्री का, फार्माकोग्नोसी का। अगर चार साल कंप्लीट करने के बाद भी अगर आपको कोई पूछे कि आपने भाई किया क्या है आपने चार साल में, तो आपका अगर अंदर अंदर लगे कि मैंने तो सच में किया ही क्या है, कुछ नहीं, बस असाइनमेंट लिखे हैं बस, जो कि करंट सिचुएशन ऐसा ही है, असाइनमेंट लिखते लिखते ही पूरा चार साल खत्म हो जाता है। बस असाइनमेंट लिखो, प्रैक्टिकल लिखो, कॉपी पेस्ट करके और सबमिट करो और अटेंडेंस लो, that is enough. इसी से हो रहा है आपका डिग्री कंप्लीट। बट ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा सोचो ही मत। भले ही आपका अटेंडेंस कितना भी लो हो, भले ही आपका असाइनमेंट कंप्लीट हो या ना हो, एक ही असाइनमेंट करो, लेकिन वो अपने रिसर्च पे करो, अपने एनालिसिस के बेस पे करो। ऐसा नहीं कि बस किसी का कॉपी पेस्ट करके नंबर लो, ये नहीं होना चाहिए मेंटेलिटी। क्योंकि अभी ठीक सोच रहे हो कि ठीक है चलो करते हैं, नंबर तो मिलेगा, लेकिन जैसे ही चार साल बाद सोचोगे अपने प्रीवियस ईयर को, तो ऐसा लगेगा कि हमने तो चार साल में कुछ किया ही नहीं है एक्चुअली में, कॉलेज तो बेकार है, कॉलेज को दोष दोगे तो मैक्सिमम टाइम पे कॉलेज का दोष नहीं रहता, कुछ कुछ तरीके से होते हैं उनका भी, लेकिन मैक्सिमम जो चीज़ है वो नाइन्टी परसेंट आपको ही एफर्ट्स देने हैं, राइट। आप लोग किसी भी टॉप कॉलेज में जाओ, आपको वो सब कुछ नहीं सिखा सकते, ठीक है। तो आपका अगर खुद का मोटिव है क्लियर कि मुझे इसके ऊपर जानना है, क्या करियर है, क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, क्या जॉब्स है, क्या सैलरीज है, खुद रिसर्च करो। सब कुछ अवेलेबल है इंटरनेट पे, अभी यूट्यूब पे अवेलेबल है, मेरे चैनल पे अवेलेबल है, दूसरे चैनल्स पे अवेलेबल है, सब कुछ डेटा अवेलेबल है। तो आपको रिसर्च करना होगा स्टडी के साथ साथ। जब मैं ड्यूरिंग बी फार्म मुझे भी जी पैट क्या होता है, नाइपर क्या होता है, इनका आइडियाज़ नहीं था, लेकिन हम लोग इस पर कुछ कुछ दे सकते हैं दोष कॉलेज को कि क्यों नहीं सिखाया गया हम लोगों को, लेकिन पूरा नहीं दे सकते। हम लोगों को भी एफर्ट लगाना होगा, हम लोगों का भी कनेक्शन स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, नेटवर्क स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। सोशल मीडिया को यूज़ मत करो सिर्फ बेकार की चीज़ों के लिए, इसके लिए यूज़ करो तो that will be enough, ठीक है, बेनिफिशियल हो गया आपको। तो मैं यहाँ पे आ, आ, पूछा था जो मुझे पहले तो मैंने कुछ कॉलेजेस को जो टॉप है उनको मैंने नाम रिकॉर्ड किया, फिर मैंने पूछा जहाँ पे जादवपुर यूनिवर्सिटी को मैंने रखा था, गुरु नानक के कॉलेज है, Guru Nanak G N P I S T, doctor B C Roy pharmacy college है जो कि दुर्गापुर में है, N S H M knowledge campus ये कोलकाता में भी है और दुर्गापुर में भी है। तो आ, मैंने मेनली इनको रखा था और बाकी अदर्स जो किसी का है वो भी पूछा था मैंने। तो मैक्सिमम मुझे सेवेंटी थ्री परसेंट जो है वो जादवपुर यूनिवर्सिटी पे मिला है पोल का जो रिजल्ट। तो जादवपुर यूनिवर्सिटी तो फिर आ, आप सबका ही कहना है, तो मैं यहाँ पे कहूँगा कि हाँ डेफिनेटली आप जादवपुर को चूज़ कर सकते हो, बट हाँ जितने सीट्स है उतना ही टॉप कट ऑफ जाएगा जादवपुर के लिए। तो wbjee से अगर आप जा रहे हो तो, क्योंकि ये टॉप कॉलेज है तो everyone's first preference will be this college. तो जितने कॉलेजेस है ऑब्वियसली जिनका टॉप रैंक है उन्हीं को मिलेगा, अगर कोई छोड़ देता है तो दूसरे को जाएगा। उसके बाद एक और कॉलेज भी है government college, W B J E का अंडर दो ही कॉलेज है बी फार्म के लिए, ठीक है। एंड बाकी G N P S T मुझे थ्री परसेंट मिले हैं बस, डॉक्टर बी सी रॉय पे इलेवन परसेंट मिले हैं, एन एस एच एम में फाइव परसेंट एंड अदर्स जो है इंक्लूडिंग एक नेताजी कॉलेज है, नेताजी सुभाष कॉलेज है, बी I T एक बंगाल इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी एक कॉलेज यहाँ पे है, बंगाल कॉलेज एक दुर्गापुर में है, इनको भी थोड़ा बहुत मिला है। तो यही रिजल्ट है एक्चुअली में। कॉलेज अभी तो बहुत सारे हैं बट ये कुछ है जिन पे आप लोग अगर आपको वेस्ट बंगाल में ही करना है तो आप इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। G N P S T, B C Roy engineering pharmacy college, N S H M एक कॉलेज है। अब थोड़ा सा देख लेना इन पे, अगर अगर जादवपुर हमारा नहीं हुआ मान लो, तो जिसमें भी जा रहे हो थोड़ा सा देख लेना कि फीस ठीक ठाक हो, रीजनेबल हो, स्कॉलरशिप अगर कुछ मिल रहा है अपॉर्चुनिटी तो देख लो क्या मिल रहा है। जो प्रीवियस स्टूडेंट्स है, जो एलुमनीज है या फिर जो प्रीवियसली स्टूडेंट है उनका कहाँ कैंपसिंग हुआ है, उनका क्या कहना है, पर्सनली एक्सपीरियंस हर एक से पूछो, थोड़ा सा इनको रिसर्च करो, एनालिसिस करो, फिर कॉलेज को ज्वाइन करो, ठीक है। यही मेरा सजेशन है जो वेस्ट बंगाल पे फार्मेसी करना चाहते हो। और एम फार्म करना चाहते हो तो एम फार्म के लिए और कॉलेज भी है, जो नॉर्थ बंगाल एक कॉलेज है वहाँ पे, वो उसके अंडर वहाँ पे बैचलर्स नहीं है, बस मास्टर्स है, तो उस पर भी आप लोग जा सकते हो, मास्टर्स के लिए वहाँ पे बता रहा हूँ मैं, ठीक है। That's all about the video. Thank you so much and please like, comment, share and subscribe the channel for more updates regarding this pharmacy colleges. Thank you.